मेरे परिवार जनो, राजस्तान की कॉंग्रेस सरकार को लेकर, जिस तरह का गंगोर गुशा है, वैसा मैंने पहले कभी नहीं देखा। राजस्तान के युवा, कॉंग्रेस से मुक्ति चाहते हैं। राजस्तान की महलाए, कॉंग्रेस से मुक्ति चाहते हैं। राजस्तान के किसान, राजस्तान के पशुपालक, कॉंग्रेस से मुक्ति चाहते हैं। राजस्तान के दुकांदार, व्यापारी, कारोबारी कॉंग्रेस से मुक्ती चाहते हैं। और मैं तो हरान हूं। इस चुनाव का प्रभाव मैं बच्चों के मन पर देख रहा हूं। ये बच्चे कह रहे हैं, गहलो जी, गहलो जी, कौनी मिले वोब जी। गहलो जी, कौनी मिले वोब जी। बच्चे और जब बच्चों में ये भाव, और साइट सेंकलो वीडियो चलते होंगे, ये साब पता रहा है। कि बच्चे भी अपना भविशा कौंग्रेस के हाथ में सुरक्षित नहीं देख रहे हैं। राजस्तान के लोग इसलिए गुसा है, क्योंकि उन्होंने कौंग्रेस के राज में सिर्फ तबाही देखी। कौंग्रेस राजस्तान को फिर से बिमारू राज्य बनाना चाहती है। कौंग्रेस के नेता सिर्फ अपनी तीजोरी भरती रहे, राजस्तान के जनता को वो भूल गए। कौंग्रेस ने चंबल रिवर्फरंट में कैसे कैसे गोटा ले किये हैं, वो भी आप से छिपा नहीं है। लोगों पर दबाव बनाकर कौंग्रेस ने जिन गंटों को जबरन खुलवाने की कोशिश की, उसने एक गरीम मदूर और एक इंजीनियर का जीवन छीन लिया। आज लोग फूल कर आरोप लगा रहे हैं कि गहलोज सरकार 25 नवंबर को बोटिंग वाले दिन एक गंटा खुलवाने का दबाव डाल रही थी। राजस्तान में बनने वाली भाजपा सरकार ना सिरफ इस हाथ से की जाच करवाएगी बल्कि सबको न्याय भी सुनिश्चित करेगी। रहे को बल्कित करेगी। अईस्चित करेगी। वाम 45 नवारे दिन वाले रह लहावब